Hello friends, welcome to SF Education current affair through MCQs की सीरीज़ में आज हम 11 और 12th November के करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम मेरे साथ हो गई थी, जिसके कारण मैं अभी लास्ट के दो दिन की वीडियो नहीं डाल पाया, तो उसके लिए सो सॉरी। देखिए, आप सभी भी जानते हैं जब प्रॉब्लम ज़्यादा होती है तभी व्यक्ति इस तरीके का काम कुछ होता है कि उसका डेली का शेड्यूल कुछ हो जाए, ठीक है। तो friends, I am so sorry for delay, ठीक है, इसके लिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा। बट अब ऐसा कुछ भी नहीं होगा। अब आज से आपका डेली रूटीन पे आपका जो वीडियो है वो अच्छे तरीके से आपके पास मिलता रहेगा और आपकी करंट अफेयर की सीरीज़ अच्छे तरीके से चलती रहेगी। तो मिस मत करिएगा, अच्छे तरीके से करिएगा करंट अफेयर को, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर बेल आइकन, सॉरी, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको इस तरीके की लेटेस्ट और न्यू अपडेट अच्छे तरीके से मिलती रहे, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने के पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। साथ ही साथ जो नए स्टूडेंट्स आते हैं, देखिए अगर उनको कमेंट बॉक्स में कोई प्रॉब्लम होती है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में उनकी सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर दिया करिए। अगर उनको नया प-, नहीं पता होता है कि किस तरीके से किस चीज़ों को समझना है, और अगर किसी को समझ में आता है वहाँ पे, तो वो सारी चीज़ें आप डाउट उनका दूर कर दिया करिए, ठीक है, जो भी पुराने स्टूडेंट्स हैं। चलिए मार्किंग स्कीम को समझ लेते हैं, फिर इसको स्टार्ट करते हैं। चलिए मार्किंग स्कीम में ये है कि आपको छः या छः से ज़्यादा क्वेश्चन को करेक्ट करना है ताकि आप एक सेफ जोन पर रहें और जो आपके करंट अफेयर की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो अच्छे तरीके से फुलफिल होती रहे और आपका जो प्रीलिम्स है और जो मेंस है दोनों के लिए अच्छे तरीके से करंट अफेयर हो सके, ठीक है। छः से कम स्कोर आता है तो एक बार वीडियो को रिवाइज करके फिर से टेस्ट लगा दीजिएगा ताकि आपकी सारी चीज़ें अच्छे तरीके से कवर हो जाए। चलिए पहले क्वेश्चन पे चलते हैं बिना किसी डिले के। फर्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement with respect to ecological sensitive areas. तो देखिए काफ़ी न्यूज़ में है इकोलॉजिकल सेंसिटिव एरियाज, इसके ऊपर दो स्टेटमेंट हैं, बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है ecological sensitivity area are notified by the M O E F C C, मतलब ministry of environment forest and climate change under environment protection act 1986। तो ये जो इसको नोटिफाइड किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के ज़रिए और जो एनवायरनमेंट एक्ट 1986 के उसके तहत इसको नोटिफाइड किया गया है, ठीक है। सेकेंड है eco sensitive zones are located within 10 kilometre for protected areas, national park and wild life sanctuaries. जो इको सेंसिटिव एरियाज होते हैं ये लोकेट होते हैं जो 10 किलोमीटर के अंतर्गत के अंदर जो भी प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं और जो नेशनल पार्क और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A 1 only, option B 2 only, option C 1 and 2, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए देख लेते हैं, होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी है। ऑप्शन सी, एक minute, right answer option C है। क्यों? क्योंकि जो इसका पहली स्टेटमेंट है कि 1986 का जो चार्टर एक्ट है 1986 का, उसके तहत इसको रखा गया जो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंदर आता है, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और 10 किलोमीटर का जो विदिन, मतलब 10 किलोमीटर के विदिन का जो एरिया होता है प्रोटेक्टेड एरियाज में से, ठीक है, चाहे वो नेशनल पार्क का हो, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का हो, ठीक है, उसको इको सेंसिटिव जोन के अंदर रखा जाता है। दूसरी स्टेटमेंट भी आपकी करेक्ट है, राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा।
देखिए इको सेंसिटिव जोन जो होते हैं इनको उनको इकोलॉजिकल फ्रेजाइल एरियाज कहा जाता है, मतलब वो एरियाज जहाँ पे विदाउट एनी इकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव के और मतलब विदाउट एनी इकोलॉजिकल जो भी उनको परमिशन लेना पड़ता उसके बिना आप वहाँ पे का काम शुरू नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होता है, जिसको ई आई ए के नाम से भी जाना जाता है, आपको पता होगा ई आई ए, ठीक है, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट इसको कहा जाता है। इनका अप्रूवल लेना काफ़ी ज़रूरी होता है, ठीक है। इसमें मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मिनिस्ट्री ऑफ ये एनवायरनमेंट के अंदर आता है और जो एनवायरनमेंट एक्ट 1986 का आता है प्रोटेक्शन के तहत, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है रेगुलेट करने के लिए सर्टेन एक्टिविटीज़ को, जो नेशनल पार्क्स होते हैं, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं उनमें, ताकि मिनिमाइज़ की जा सके जो भी नेगेटिव इंपैक्ट होता है, जो भी फ्रेजाइल इकोसिस्टम होता है उनको अच्छे तरीके से प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। होपफुली सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement with respect to blue macaws. तो ब्लू मैकॉज क्या होते हैं, इसके रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट हैं, आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। फर्स्ट है it is the largest macaw, ठीक है, ये सबसे बड़े मैकाओ होते हैं, सबसे बड़े होते हैं, और and the largest flying parrot species, जो सबसे बड़ी पैरेट की स्पीसीज है। Second, international union for conservation of nature's red list is endangered, कि इनको जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में रखा गया है उसके अंदर इनका जो क्राइटेरिया है, जो स्टेटस है वो एंडेंजर्ड है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। देखिए जो ब्लू मैकाउज हैं, ठीक है, सबसे पहले जो इनका स्टेटस है ये आपका वल्नरेबल है, ना कि जो आपका वहाँ पे जो दिया हुआ है एंडेंजर्ड, ठीक है। तो आपको याद रखना है कि जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इनको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है और जिनको जो conservation on international trade in endangered species of wild fauna and flora, जिसको साइट्स कहा जाता है, इसमें अपेंडिक्स वन के तहत इसको रखा गया है, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है ब्लू मैकाउ का जो साइंटिफिक नेम है ये आपका एनोडोर एनोडोराइनिकस हाई हाइसिनेथस के नाम से इनको जाना जाता है। काफ़ी टफ नेम है, बट ज़्यादा इस तरीके के क्वेश्चन नहीं आते, बट अधिकतम अगर आता भी आपको स्टेटमेंट तो वो मोस्ट ऑफ द टाइम वो करेक्ट होता है, ठीक है। ये जो पैरेट होते हैं नेटिव होते हैं, जो सेंट्रल और ईस्टर्न साउथ अफ्रीका के यहाँ काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। और इनकी जो लेंथ होती है about one metre, it is longer than any other species of parrot. ये पैरेट की अदर स्पीसीज से काफ़ी ज़्यादा लॉन्गेस्ट होते हैं, ठीक है। ये लार्जेस्ट फ्लाइंग पैरेट स्पीसीज है और जो थ्रेट है कि हैबिटेट लॉस और जो ट्रैपिंग है वाइल्ड लाइफ बर्ड्स की, जिसके कारण जो पेट ट्रेड है ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाता है, ठीक है। राइट याद याद रखिएगा option A will be right answer, क्योंकि दूसरी आपकी गलत है। इनका जो स्टेटस है ये वल्नरेबल है, ना कि एंडेंजर्ड है। ये कुछ इस तरीके के दिखते हैं, देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ओके, अगला प्रश्न है, the country's longest motorable single lane suspension bridge is in which state और यूनियन टेरिटरी। कि कंट्री का सबसे लंबा जो motorable single lane, single lane suspension bridge है, इसको किस कंट्री या फिर यूनियन टेरिटरी में इसको अभी स्थापित किया गया है? आपको बताना है। Option A Uttar Pradesh, option B Uttarakhand, option C Ladakh, option D Chandigarh. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं इसका जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी, उत्तराखंड के अंदर अभी कंट्री का सबसे लंबा, मतलब सबसे लॉन्गेस्ट जो सस्पेंशन ब्रिज है, जिसको डोबरा चांथी, ठीक है, डोबरा चांठी सस्पेंशन ब्रिज कहता है, ये टेहरी गढ़वाल डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड से इसका, इसका निर्माण वहाँ पे किया गया है। जो 440 मीटर लॉन्ग जो डोबरा चांथी ब्रिज है, ये इंडिया का सबसे लंबा मोटरेबल, मतलब मोटर जहाँ पे गाड़ियाँ आपकी टू व्हीलर फोर व्हीलर ये चलेंगी, इसको कहा जाता है सिंगल लेन सस्पेंशन ब्रिज है। तो पूछा जा सकता है कि इंडिया का लॉन्गेस्ट मोटरेबल ब्रिज कौन सा है, तो ये 440 मीटर है। अभी आप मुझे कमेंट बताएंगे कि इंडिया की जो सबसे लॉन्गेस्ट टनल है, ठीक है, इसको किस नाम के ऊपर इनको बनाया गया है और ये कहाँ पे इसकी लोकेशन है, ठीक है, कॉमेंट बॉक्स में बताइएगा। उसके अलावा जो इसको बिल्ड किया गया है ये ओवर टेहरी लेक, ठीक है, टेहरी लेक उत्तराखंड में है, वहाँ पे इसको बिल्ड किया गया और ये कट करता है ट्रैवल टाइम बिटवीन टेहरी और प्रतापनगर डिस्ट्रिक्ट जो 5.5 टू 1.5 आवर, ठीक है, मतलब पच, जो फाइव पॉइंट, सॉरी, जो 55 किलोमीटर है, ये आप डेढ़ घंटे में इसका रास्ता वहाँ से इस ब्रिज के तहत ये कंप्लीट कर देता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, consider the following statement with respect to Warli art. अभी ये वर्ली आर्ट काफ़ी न्यूज़ में था, आपको बताना है कि वर्ली आर्ट ये क्या होता है और कहाँ पे ये ज़्यादा फेमस होता है, ठीक है। फर्स्ट स्टेटमेंट है Warli is a traditional art form of Madhya Pradesh, की जो वर्ली है ये ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है मध्य प्रदेश का। Second, these paintings are mainly dominated by basic geometric shape like circle, triangle and squares, ठीक है, कि ये जो पेंटिंग होती है मेनली डोमेस्टिक डोमिनेट की जाती है जो बेसिक ज्योमेट्रिक शेप्स होते हैं, जैसे सर्कल की तरह होता है, ट्रायंगल की तरह होता है और स्क्वायर की तरह। तो आपको बताना राइट आंसर कौन सा है। Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज करके आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए सबसे पहले वर्ली, ठीक है, ये जो वर्ली आर्ट फॉर्म है ये मध्य प्रदेश से रिलेट नहीं करता, ये आपका महाराष्ट्र, एक सेकेंड, ठीक है, ये आपका महाराष्ट्र में काफ़ी फेमस एक ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है। तो पहली स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाती है। पहली रॉन्ग के कारण होने के कारण ए और सी आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। अब आपका बचा ऑप्शन बी और सी। अब आपको यहाँ पे 50% ही आपका आंसर रह गया है, ठीक है। देखिए सेकंड स्टेटमेंट पढ़िए कि these paintings are mainly dominated by basic geometry shapes like circle, triangle and square.
सर्कल, ट्रायंगल और स्क्वायर। यस, ये इनका जो बेसिक ज्योमेट्री शेप होता है ये इसी तरीके का होता है। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जो वर्ली ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है महाराष्ट्र की, जैसा कि मैंने आपको बताया, और ये जो रूट्स हैं ये कैन बी ट्रेस की गए अर्ली टेंथ सेंचुरी में। इसको ऐसा देखा गया था कि उस तरीके से जो टेंथ सेंचुरी एडी जिसको एराडोमिनी भी कहा जाता है, वहाँ पे उस समय इस आर्ट्स का काफ़ी ज़्यादा प्रचलन था। ये जो पेंटिंग्स है ये डिस्टिंक्टिव है within the vivid contrast expression में, और ये जो पेंटिंग्स है मेनली डोमिनेट करती है बेसिक जो ज्योमेट्री शेप्स होते हैं जैसे सर्कल्स, ट्रायंगल्स और स्क्वायरल्स, ठीक है, सॉरी स्क्वायर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to US president. तो देखिए अभी यूएसए के जो इलेक्शन फिनिश हुए हैं तो आपसे कुछ ये तो नहीं पूछेगा कि वहाँ के प्रधानमंत्री कौन बने यूपीएससी में, ठीक है। तो वो तो आप सभी को पता है कि जो बाइडेन है वो वहाँ के न्यू प्रेसिडेंट बन रहे हैं, जो जनवरी 21 जनवरी को होपफुली वहाँ पे अभी ओथ लेंगे। लेकिन कुछ चीज़ें पूछी जा सकती है जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वहाँ के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के ऊपर आपको बताना उसके रिगार्डिंग यहाँ पे जो स्टेटमेंट दी है वो कौन सी करेक्ट है। फर्स्ट है the US president is both the head of the state and head of the government, कि जो यूएस प्रेसिडेंट होते हैं वो हेड ऑफ द स्टेट भी होते हैं और हेड ऑफ द गवर्नमेंट भी होते हैं। सेकेंड, ही और she has a fix tenure of 4 year, कि चाहे वहाँ पे कोई लड़का प्रेसिडेंट हो या लड़की प्रेसिडेंट हो, उनका टेन्योर जो होता है वो 4 साल का होता है। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A 1 only, option B 2 only, option C 1 and 2, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। देखिए आप सभी को पता है कि जो यूएस है उसमें कितने 50 स्टेट्स है, ठीक है, 50 स्टेट्स है, और यूएस में डुअल सिटीजनशिप चलती है। डुअल सिटीजनशिप मतलब एक व्यक्ति स्टेट की भी सिटीजनशिप रख सकता है और किसकी सेंटर की भी सिटीजनशिप, सिटीजनशिप रख सकता है, लेकिन वहाँ पे जो हेड होता है स्टेट और गवर्नमेंट दोनों का वो सिंगल प्रेसिडेंट होता है, ये बिल्कुल करेक्ट है। और जो वहाँ पे जो टेन्योर होता है मतलब जो राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है वो 4 साल का होता है, ये भी बिल्कुल करेक्ट दिया है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें करेक्ट हैं, एक ईजी था, होपफुली आपने आंसर सही किया होगा, ठीक है। कमेंट बॉक्स में अपना आंसर करते रहिएगा। कुछ और चीज़ें समझते हैं। यूएस प्रेसिडेंशियल सिस्टम जो है कि इसमें जो प्रेसिडेंट होता है ये हेड ऑफ स्टेट और हेड ऑफ गवर्नमेंट दोनों होता है। इसमें जो लॉ बनाए जाते हैं ये डन किए जाते हैं लेजिस्लेचर के जरिए, जिनको कांग्रेस कहा जाता है यूएस के अंदर, ठीक है। But the president can veto an law, ठीक है। देखिए जो भी लॉ बनता है वो लेजिस्लेचर मतलब जो वहाँ पे जो कार्य, कार्य, कार्यकारी जो वहाँ पे मंत्री होते हैं जिस तरीके से हमारे यहाँ होते हैं उनके द्वारा लॉ को बनाया जाता है, लेकिन प्रेसिडेंट के पास एक वीटो पावर होती है, वो लॉ को वहाँ पर रोक भी सकता है और उनको आगे भी बढ़ा सकता है। साथ ही साथ दोनों पार्टी, चाहे वो कांग्रेस में लड़का या लड़की हो, दोनों का फिक्स टेन्योर 4 इयर्स का होता है, ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा, ठीक है, पूछा जा सकता है। जो प्रेसिडेंट होते हैं वो रिमूव किए जाते हैं अगर उनको कन्वेक्शन ऑफ ट्रेजर, ठीक है, पाया जाता है कि अगर वो किसी तरीके से पैसे या धन का घपला कर रहे हैं, ठीक है, ब्राइबरी किसी से अगर कोई रिश्वत लेते पाए जाते हैं, और अदर एनी हाई क्राइम्स और मिसडिमीनियर करते हैं कि कोई हाई क्राइम और या फिर मिसडिमीनियर मतलब कोई मिसबिहेव किसी अदर किसी अदर मतलब जो भी का अधिकारी उनके साथ करते हैं तो उनके साथ इस तरीके उनके ऊपर रिमूवल का इम्पीचमेंट की तरह प्रोसेस हो सकती है, जिस तरीके से अभी डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर बोली जा रही थी। ठीक है, तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to national agriculture higher education project. तो NAHEP अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, आपको बताना है इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है the programme is launch by Indian Council of Agriculture Research, कि जो national agriculture higher education project है इसको ICAR Indian Council of Agriculture Research ने लॉन्च किया है। Second, it is funded by the World Bank and the Indian government on a 50-50 basis, कि इसको गवर्नमेंट और जो वर्ल्ड बैंक है इन दोनों ने मिलके 50-50% के बेस के ऊपर इसमें फंड किया जाएगा। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज करके आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलो देख लेते हैं, होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए सबसे पहले जो national agriculture higher education project है जिसको NAHEP कहा जाता है, काफ़ी मेन और इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर फील्ड के लिए, एजुकेशन क्षेत्र के लिए काफ़ी अच्छा एक प्रोजेक्ट ये चालू किया गया है। तो इसको जो Indian Council of Agriculture Research ने लॉन्च किया, ये बिल्कुल करेक्ट दिया है। और यहाँ पे ये जो क्राइटेरिया ये वर्ल्ड बैंक के साथ ही इस इनिशिएटिव को कंप्लीट किया जा रहा है कि इसमें जो गवर्नमेंट रहेगी और प्लस जो आपका वर्ल्ड बैंक रहेगा, ये दोनों मिलके ही इस इनिशिएटिव में भाग लेंगे। ठीक है, और दोनों 50-50% मतलब 50 जो 50% जो मनी होगी वो इंडियन गवर्नमेंट और जो 50% मनी होगी वो आपकी वर्ल्ड बैंक, ये दोनों खर्च करेंगे। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाता है। ठीक है, याद रखिएगा। कुछ और चीज़ समझ लेते हैं। जो national agriculture higher education project policy है इसको 1100 करोड़ रुपए, मतलब कि जो 5500 एक और 5500 जो वर्ल्ड बैंक, ये दोनों देंगे। एक ambition national agriculture higher education project है और इसमें जो एम रखा गया है अट्रैक्ट करना है टैलेंट को और स्ट्रेंथ करना है हायर एग्रीकल्चर एजुकेशन को कंट्री के अंदर। ठीक है, ये जो फंडेड किया जा रहा है ये वर्ल्ड बैंक के जरिए और इंडियन गवर्नमेंट के जरिए 50-50 बेसिस पे किया जा रहा है। और इसका ऑब्जेक्टिव यही है कि national agriculture higher education policy को इंडिया के लिए ताकि सपोर्ट, सपोर्ट और पार्टिसिपेट कर, कराना है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ को। और जो ICAR है, Indian Council of Agriculture Research है, इसमें ये इसके अंदर प्रोवाइडिंग करेगी मोर रेलेवेंट और higher quality education to agriculture university students के लिए। ठीक है, तो जो भी रिसोर्सेज होंगे वो ICAR के जरिए इसमें प्रोवाइड कराए जाएंगे। ठीक है, इसके अंदर जो इसके अतिरिक्त जो चार अदर डिग्री रहेंगी, जो 4 ईयर डिग्री है, जैसे एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, फिशरीज़ है और जो फॉरेस्ट्री है, इनको भी डिक्लेयर किया जाएगा प्रोफेशनल डिग्री के तौर पे। ठीक है, तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस तरीके इनिशिएटिव ऑफ एग्रीकल्चर फील्ड में अगर मेंस में कुछ लिखने को आता है तो वहाँ पे आप लिख सकते हैं। काफ़ी अच्छे इनिशिएटिव है जो हमारे प्रोडक्शन और जो अट्रैक्शन टुवर्ड्स एग्रीकल्चर, ठीक है, तो वहाँ पे स्टूडेंट्स का किस तरीके से अट्रैक्शन एजुकेशन पॉलिसी को लेके कर सकते हैं, वहाँ पे आप इसको मेंशन कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to Competition Commission of India. तो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट है, बताना है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। फर्स्ट है Competition Commission of India is a constitutional body of the government of India की जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, ठीक है। Second, it consist of a chairperson and six member appointed by the central government कि इसके अंदर जो कंसिस्ट किए जाते हैं ये एक चेयरपर्सन होता है और छः मेंबर होते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज करके आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए देख लेते हैं राइट आंसर क्या है। होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए Competition Commission of India is not a constitution body, ये एक कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी नहीं है जिसके बारे में पहले से हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं था, ये एक स्टैचुरी बॉडी है, ठीक है, याद रखिएगा it is a statutory body जिसको लॉ के जरिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बनाया गया है, ठीक है। तो एक कॉन्स्टिट्यूशन नहीं, एक स्टैचुरी बॉडी है, इसलिए पहले स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग हो जाती है। सेकंड, इसके अंदर यस छः, एक पर चेयरपर्सन और छः मेंबर होते हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाता है, याद रखिएगा B will be your right answer. कुछ और चीज़ समझते हैं कि कौन सी एक स्टैचुरी बॉडी जो रिस्पॉन्सिबल होती है एनफोर्स करने के लिए और जो भी ऑब्जेक्टिव होते हैं, ठीक है, कमीशन जो कंपटीशन कमीशन एक्ट है उसके जरिए, जो सॉरी जो कंपटीशन कमीशन एक्ट 2002 है उसके तहत ये जो कंपोजिशन इसमें करते हैं कि यस एक चेयरपर्सन और छः मेंबर होते हैं जिनको अपॉइंट किया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट के जरिए, और ऑब्जेक्टिव यही है कि एलिमिनेट करना है जो प्रैक्टिस होती है जो एडवर्स इफेक्ट डालती है कंपटीशन करने के लिए, और प्रमोट करना, सस्टेन करना कंपटीशन को अच्छे तरीके से, प्रोटेक्ट करना इंटरेस्ट ऑफ कंज्यूमर, कंज्यूमर मतलब जो भी आ रहा है जिस तरीके का कंपटीशन दे रहा है मार्केट में उसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करना है और इंश्योर करना है freedom of trade in the market of India की जो ट्रेड है मार्केट्स में, ठीक है, उसमें अच्छे तरीके से फ्रीडम जो कंज्यूमर को मिल सके और अच्छे तरीके से वो ट्रेड कर सके, ठीक है। तो इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to saffron. अभी सैफरॉन के ऊपर काफ़ी न्यूज़ बनी हुई थी, ठीक है, तो आपको बताना है इसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ सैफरॉन के कल्टीवेशन के बारे में कुछ चीज़ें पूछी जा रही हैं, उसकी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी जा रही हैं, आपको बताना है इसके रिगार्डिंग कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स करेक्ट है। फर्स्ट है it need a photo period of 12 hours of a day, ठीक है, कि इसको जो फोटो पीरियड मतलब जो, जो सन की लाइट होती है, ठीक है, सनलाइट होती है, उसको कम से कम दिन में 12 घंटे की सनलाइट चाहिए होती है। Second, it also require adequate rainfall that is 100 to 150 mm per annum, कि इसके अंदर जो एडिक्वेट रेनफॉल होती है वो एटलीस्ट 100 से 150 एम एम की होनी चाहिए, 150 एम एम हर साल इसमें होना चाहिए। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं।
चलो देख लेते हैं राइट आंसर। होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए यस, यहाँ पे जो दिया है कि इनको जो फोटो पीरियड मतलब जो सनलाइट होती है बारह घंटे देनी चाहिए एक, एक दिन में, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। और सेकंड, क्या इसमें जो एडिक्वेट रेनफॉल है ये सौ से डेढ़ सौ एम एम होना चाहिए? देखिए ये गलत है, ये सौ से डेढ़ सौ नहीं है, it is one thousand to fifteen hundred M M. ये इसका मेन क्राइटेरिया कि इतनी रेनफॉल इसको चाहिए होती है। तो राइट आंसर आपका option C. I am so sorry, एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा ये आपका ऑप्शन बी होगा, ना कि सी होगा। पहले स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे रॉन्ग है, सेकंड करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए सनलाइट जो फोटो पीरियड होता है, तो कंफ्यूज मत होना, फोटो पीरियड एक इंग्लिश वर्ड है, ठीक है, उसी का एक सनलाइट उसी को कहा जाता है कि एटलीस्ट बारह घंटे की इनको सनलाइट चाहिए होती है और इनको ग्रो किया जाता है altitude at least 2000 metre above sea level, sea level से 2000 मीटर पे इनका कल्टीवेशन अच्छे तरीके से किया जाता है। एक हज़ार से पंद्रह सौ एम एम पर एनम इनको जो भी रेनफॉल ये चाहिए होती है और मोर देन 35 टू और 40 डिग्री सेल्सियस समर में और 15 से 20 डिग्री सेल्सियस इन विंटर, ये इनका टेम्परेचर होना चाहिए। तो ये इसके बारे में रखना, कुछ क्लाइमेट से रिलेटेड भी पूछ लिया जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following country does not share border with Afghanistan. Afghanistan recently news में था, आपको बताना है अफगानिस्तान से कौन सी कंट्री बॉर्डर टच नहीं करती। ठीक है, ज्योग्राफी पर्सपेक्टिव क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ के ध्यान से मैप को अपने माइंड में रख के फिर इसका आंसर दीजिएगा। फर्स्ट है A Kazakhstan, B Pakistan, C Iran and D Tajikistan. Video को पॉज कर लीजिए, आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलो होपफुली आपने इसको आंसर सोच लिया होगा। सबसे पहले मैप में देखते हैं, देखिए यहाँ आते हैं, ठीक है, देखो सबसे पहले यहाँ पे आप देखिए अफगानिस्तान का, ये अफगानिस्तान है, इसको टच करने वाली कंट्री कौन है, ये पाकिस्तान हो गई, यहाँ से इंडिया हो गई, ठीक है। इधर पे देखेंगे इसका कुछ पोर्शन चाइना टच कर रहा है, ये तजाकिस्तान टच कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो उज्बेकिस्तान यहाँ पे टच कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तुर्कमेनिस्तान और ये ईरान टच कर रहा है, ठीक है। अब देखते हैं कि इसमें अकॉर्डिंग राइट आंसर क्या है। देखिए पाकिस्तान टच कर रहा है, जी बिल्कुल, ईरान टच कर रहा है, ये भी बिल्कुल सही है, और तजाकिस्तान टच कर रहा है, ये भी सही है, बट कजाकिस्तान जो है ये मैप में ऊपर की ओर है, ऊपर आपको दिख रहा है ये, एक सेकेंड इधर पे, ठीक है, ये रहा, एक सेकेंड, ये देखिए ऊपर कजाकिस्तान है जो इससे बॉर्डर टच नहीं कर रहा, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, A will be your right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन चेक करते हैं। लास्ट क्वेश्चन है consider the following statement with respect to Eurasian otter. तो यूरेशियन ऑटर क्या है, अभी रिसेंटली काफ़ी न्यूज़ में थे यूरेशियन ऑटर, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा क्यों, और फिर उसके पहले आप पहले इसका आंसर दीजिए, फिर हम इसको डिस्कस करेंगे। पहली स्टेटमेंट है these are categorised as endangered in the IUCN red list, ये इनको कैटेगराइज किया गया एंडेंजर्ड कैटेगरी में आईयूसीएन की रेड लिस्ट में रखा गया है। सेकंड जो है कि these can be seen throughout Europe and Asia, कि इनको पूरे यूरोप और एशिया में देखा जा सकता है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Option A one only, option B two only, option C one and two, option D none of the above. Video को पॉज करके आंसर दीजिए, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में।
चलिए देख लेते हैं, होपफुली आपने आंसर सोच लिया होगा। देखिए इनको ये एंडेंजर कैटेगरी में नहीं है। यस, अभी इनका जो, जो स्टेटस है वो एंडेंजर से काफ़ी हद तक ठीक हुआ है। इनको लीस्ट, लीस्ट कंसर्न, ठीक है, least, least vulnerable, least concern, इस स्टेटस में इनको रखा गया है। तो पहली स्टेटमेंट आपकी रॉन्ग है, ठीक है, याद रखिएगा, फर्स्ट आपका रॉन्ग है। और सेकंड, क्या इनको यूरोप और एशिया में देखा जा सकता है? यस, जो बी है ये बिल्कुल करेक्ट है कि इनको यूरोप और एशिया में ये अच्छे तरीके से फाउंड होते हैं, ठीक है। तो याद रखिए, जो देख रहा हूँ लीस्ट कंसर्न, लीस्ट जो आपका वो, वो होता है, इसी को बोलते हैं हम नियर थ्रेटेंड, ठीक है, नियर थ्रेटेंड, ये इनका स्टेटस है। सॉरी, वहाँ पे शायद मिस्टेक कर दिया था मैंने, ठीक है। इनकी जो प्रजाति है काफ़ी ज़्यादा अभी बहुत ज़्यादा एकदम से कमी इनकी प्रजाति में देखा गया है, इसलिए इनको बोला कि नियर थ्रेटेंड, मतलब ये बिल्कुल से विलुप्त नहीं हुए लेकिन नियर थ्रेटेंड मतलब बिल्कुल से विलुप्त होने की कैटेगरी में ये आ रहे हैं, ठीक है। साइट्स में इनको अपेंडिक्स 1 में रखा गया है और जो Indian wild life protection act 1972 का है, इनका शेड्यूल 2 के अंदर इनको रखा गया है। इनको लूट्रा लुतरा ये इनका साइंटिफिक नेम है और पूरे यूरोप और एशिया में ये पाए जाते हैं। आयरलैंड से, आयरलैंड इन द वेस्ट और as far as eastern Russia और चाइना में भी काफ़ी पाए जाते हैं। They are also found in North Africa, जो मोरक्को, अल्जीरिया, तुनीशिया यहाँ पे भी, और साथ ही साथ जो Middle East, Israel, Jordan, Iraq और ईरान है यहाँ पे भी अच्छे तरीके से पाए जाते हैं, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। यहाँ पे जो राइट आंसर है आपका ये ऑप्शन बी है, ठीक है, ऑप्शन बी है, क्योंकि जो इनका आईयूसीएन स्टेटस है ये नियर थ्रेटेंड है, ना कि जो मैंने मैंने गलती से शायद लीस्ट कंसर्न बता दिया था, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए मैं दिखा देता हूँ किस तरीके से देखते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से देखते हैं, ठीक है, जिनको यूरेशियन ऑटर कहा जाता है, ठीक है। चलिए, तो ये थे आज के 10 इंपॉर्टेंट current affairs. होपफुली आपको समझ में आ गए होंगे, अच्छे तरीके से समझ में आ गया तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मेरा मोटिवेशन और मुझे अप्रिशिएट, अप्रिशिएट करता है कि मैं इस तरीके से वीडियो आपको बना के ऊपर लाता रहूँ, ठीक है। और जो लास्ट डे की मिस्टेक थी उसको होपफुली आप ज़्यादा माइंड नहीं करें, क्योंकि कुछ प्रॉब्लम होने के कारण मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था, ठीक है। तो आज की वीडियो को एंजॉय करिए, अच्छे तरीके से स्टडी करते रहिए। जो भी, अ, आपका स्कोर है उसको कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ताकि मुझे पता चलता रहे कि आपकी स्टडी अच्छे तरीके से चल रही है। चलिए आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, have a good day.